आप देख रहे हैं दखल न्यूज कॉंग्रेस इस्थापना दिवस पर बोले राहुल गांधी आसम को आसम की जनता चलाएगी आरेसेस की चट्टी वरेने प्रेंका गांधी पर बड़सी प्रमुख मायावती कॉंग्रेस ने की तलितों की अंतेखी इसलिए बनानी पड़ी प्यास प्रिपल तलाग पीडिताओं को बड़ी रहात यूपी सरकार का इस सुभधाओं के साथ देगी 6,000 पेंचिन प्रेश के अधिकांच हिस्सों में सर्दी का कहरम दिभारत में सर्दी ने दिखाए तीखे तेवर और पुलिस वाले ने बच्चे के साथ थी हैवानियात मुक्रमत्री कमलनात ने कहा ऐसे पुलिस वाले पर हो सक्त कारवा है नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं तखली उस खबर विस्तार से कॉंग्रेस इस थापना दिवस पर कॉंग्रेस के पूर्वा अध्यक्ष राहुल गांधी ने आसम के गोहाटी में रैली की इस दौरान उन्होंने मोधी सरकार पर हमला बोला और कहा कि नफरत और गुस्से से असम आगे नहीं बढ़ेगा खुशी और दुख में मैं आपके साथ खड़ा हूँ असम को आरेसेस की चड़ी वाले नहीं चलाएंगे असम को असम की जनता चलाएगी कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने असम के गोहाटी में कहा ये रैली ऐसे समय में है जब पूर्वतर के राज्यों में नए नागरिक्ता कानून के खिलाफ विरोध प्रदर्शन चल रहा है राहुल गांधी ने मोधी सरकार पर हमला बोला और कहा नफरत और गुस्से से असम आगे नहीं बढ़ीगा खुशी और दुख में मैं आपके साथ खड़ा हूँ बीजेपी युवाओ को मारना चाहती है बीजेपी हमारी संस्कृती और इतिहास पर हमला कर रही है आज भारत में सबसे ज्यादा बिरुजगारी है पियमोधी का काम नफरत फैलाने वाला और देश को बाठने वाला है उन्होंने कहा कि असम को नाकपुर नहीं चलाएगा असम को आरेसेस की चड़ी वाले नहीं चलाएगे असम को असम की जनता चलाएगे मैं आपको यहां बता रहा हूं और सीधी बात कर रहा हूं हम बीजेपी को आरेसेस को असम की हिस्ट्री भाषा संस्कृती पर आक्रमन नहीं करने देंगे असम को नाकपुर नहीं चलाएगा असम को आरेसेस के चड़ी वाले नहीं चलाएगे असम को असम की जनता चलाएगी यहां से राहुल गांधी ने कहा चुनावों सिप पहले मैंने भविश्वानी की थी कि अगर बीजेपी सत्ता में आए तो असम में एक बार फिर हिंसा होगी दुख की बात यह है कि सच हो गया उन्होंने कहा असम में 15 साल पहले आया था तब मुझे राज्य की संस्कृति के बारे में इतनी जानकारी नहीं थी लेकिन आप सभी से मिलने के बाद ही मुझे असम के महान इतिहास और विरासत के बारे में पता चला राहुल गांधी ने कहा मैं यह नहीं कहूंगा कि मुझे आपके राज्य के बारे में सब कुछ पता है लेकिन मैं कम से कम आपकी जड़ों को जानता हूँ मैंने आसम में भाईचारा और सब को साथ लेकर चलना सीखा है आज मैंने आपकी धर्ती के बेटों के प्रती सम्मान व्यक्ते किया मुझे डर है कि एक बार फिर आसम बीजेपी की हिंसा के चक्र में फस सकता है आपकी ताकत आपका भाईचारा है कभी ये मस सोचिए कि आसम नफरत से आगे बढ़ सकता है बोजन समाच पार्टी की सुप्रीमो मायवती ने कॉंग्रेस की महासाचिफ प्रेंका गांधी पर पलटवार करते हुए उन पर जम का निशाना साधा मायवती ने कॉंग्रेस की भारत बचाओ सम्मिधान बचाओ रैली पर निशाना साधती हुए कहा कि कॉंग्रेस को सकता में रहते वक्त जनता के हितों की याद क्यों नहीं आई उन्होंने कहा दूसरों की चिंता व्यक्त करने के बजाए स्वैम कॉंग्रेस अपनी इस्थिती पर आत्म चिंतन करती तो बहतर होता मायवती ने ट्विट कर कहा कॉंग्रेस आज अपनी पार्टी की स्थापना दिवस को भारत बचाओ सम्मिधान बचाओ के रूप में मना रही है इस मौके पर दूसरों पर चिंता व्यक्त करने के बजाए कॉंग्रेस स्वैम अपनी इस्थिती पर आत्म चिंतन करती तो यह बहतर होता जिससे निकलने के लिए उसे अब किस्म किस्म की नाठक बाजी करनी पड़ रही है दूसरे ट्रिट में मायवती ने लिखा भारत बचाओ सम्मिधान बचाओ की याद कॉंग्रेस को तब क्यों नहीं आई तब ही फिर बीएसपी को भी बनाने की जुरत पड़ी प्रैंका ने कॉंग्रेस के 135 वे स्थापना दिवस पर यहां आईजित एक समहारों को संबोधित करते हुए कहा एक दमनकारी विचारधारा है आज भी हम उसी से लड़ रहे हैं जिससे हम आजादी के समय लड़ रहे थे जिन्होंने आजादी के संघर्ष में कोई योगदा नहीं दिया वे देशभक्त बनकर देश भर में बैफनाना चाहते हैं देशभक्त के नाम पर लोगों को दराया जा रहा है उन्होंने कहा दूसरी पार्टिया सरकार से डर रही हैं वे कुछ नहीं कर रही हैं कॉंग्रेस को संघर्ष की चिनौती स्विकार है अज भी हम उजीर जाद भारा से गर रहे हैं जिससे हम आजादी के समय लड़े है जिनोंने आजादी के संघर्ष में कोई योगदान नहीं दिया आज वही देशभक्त का नाम लेकर अपने आपको देशभक्त कर्ष करों के देश भर में भै पहलाना चाहते हैं उत्रप्रदेश सरकार ने ट्रिपल तलाक पीडिताओं को बड़ी राहा दी है योगी सरकार ने ऐसी महिलाओं को 6,000 रुपे सालाना पेंशन देने का फैसला किया है ट्रिपल तलाक बिल संसत से पास होने के बाद केंदर सरकार ने राज्यों के लिए अधिसूशना जारी की थी इस पर यूपी की योगी आधित्तिनाथ सरकार ने तकाल कारवाई शुरू कर दी थी तीन तलाज बिन पास होने के बाद उत्तर प्रदेश के सियम योगी आदित्तिनाथ ने तलाज प्रिडिताओं से मुलाकात की थी और उनके सामने पेंशन देने का वादा किया था हाला कि तब राची तैर नहीं हुई थी अब वित्य मंत्राले ने 6,000 रुपे सालाना की राशी तैकी है जानकारी के मुताबिक नए साल में ये राशी मिल जाएगी इसके बाद अगले वित्य वर्ष में इसके लिए अलग प्रावधान किया जाएगा उतरप्रदेश में पिछले एक साल में 273 तलाक के मामले दर्ज हुए हैं इससे पहले यूपी सरकार तीन तलाक पीड़ित महिलाओं का मुकदमा निशुलक लड़ने का भी अलान कर चुकी है इसके लिए ग्रह विवाग विवस्था बना रहा है इस साल 25 सितंबर को मुख्यमंत्री योगी ने लखनव के इंदरा गांधी प्रतिश्ठान में तीन तलाक पीड़ित महिलाओं से समवाद कारिक्रम में कहा था कि जिनके पास आवाज नहीं है उन्हें प्रदान मंत्री आवाज या फिर मुख्यमंत्री आवाज से घर दिया जाएगा इन परिवारों को प्रदान मंत्री आयू शमान योजना या फिर मुख्यमंत्री आरोग योजना से स्वास्थ बीमा का लाब भी दिया जाएगा वक्फ संपत्तियों में भी उन्हें कैसे हक मिले इसके लिए कार्य योजना भी यूपी सरकार बना रही है पीन तमाद से ठीडिक और पतियों के बार ठोड़ें जनी प्रत्रक्ता मेहगाओं की उनरगाँ से समंग दिते हुए जिसमें ऐसे ही मेहगाओं को चिनित कर लिए उन्हें च्छेहदाव के सारान सरकार के बारा उन्टान देने के विवस्ता बहुत से किया जाए प्रदेश के साथ मध्यप्रदेश में तेज शीत लहर का कहर जारी है कई इलाकों में तापमान इतना कम हो गया है कि पेड़ पौधों पर बर्फ जमने लगे है प्रदेश में आसुभा सबसे कम तापमान टीकमगर में एक डिगरी दर्ज किया गया उधर कई शेहरों में पारा नौ डिगरी से कम डर्ज किया गया ग्वालियर चंबल और बुंदेल खंड अंचल में ठंड का सबसे ज्यादा असर देखने को मिल रहा है मद्रदेश को इस समय हार कमकपा देने वाली सर्दी का सामना करना पड़ रहा है ग्वालियर चंबल इलाके में ठंड का प्रकोप सबसे ज्यादा है ग्वालियर शेहर में तापमान 3.3 डिगरी से 4 डिगरी के बीच दर्ज किया गया है इन दोर में पारा 6.6 डिगरी दर्ज हुआ है बाला घाट में ठंड का सर बढ़ता जा रहा है प्रदेश के कई इलाकों में ठंड की वज़ा से फसलों पर पाला पढ़ने का खत्रा बढ़ गया है बोपाल में भी ठंड ने बुरा हाल कर रखा है पिछले 24 घंटे में सबसे कम तापमार एक डिगरी के आसपास टिकमगर में दर्ज किया गया है मौसम वज्यानिकों का मानना है आने वाले दिनों में पारे की गिरावट जारी रहेगी मावटा भी गिर सकता है प्रदेश में आने वाले दिनों में कडाकी की ठंड किया शंका है 31 दिसंबर तक एक जनवरी को बारिश के साथ होले भी गिर सकते हैं उत्तर पश्चमी की ओर से चलने वाली ठंडी हवा नीचे की तरफ बह रही है इसके चलते प्रदेश में तापमान में अचानाक से गिरावट आई है टिकमगर में पारा जहां एक डिगरी रहा वही छिनवाडा में 4.8 शेपुरी में 5 खनवा में माइनस 7 गौलियर में 3.3 गुना में 5.2 उज्जैन में माइनस 5 सागर में 4 राइसे में 3.2 दमगों में 2.5 नौगाओं में 3.1 खोशंगबाद में 8.4 बैतूल में 2.8 पच्मडी में 1.2 दतिया में 3.3 शुड़पुर में 3.4 डिगरी दर्च किया गया है मुंदेल खनड इलाका इस समय ठंड की चपेट में है लोग सर्दी से परिशान हैं ऐसे में खजराहों में सैलानियों की संख्या बढ़ रही है और खासकर विदेशी सैलानी जम कर तफ्रीय कर मौसम का मजा ले रही है चतरपुर में मौसम में आई ठीटरंसे जहां लोग घरों में दुपके रहते हैं कोहरे का आलम ऐसा है कि दोपहर तक कुछ नजर नहीं आता वहीं विश्व परेटक स्थल खजराहों में इस समय परेटकों की संख्या में जबदस्त उच्छा लाया है सभी होटल अभी से बुख है मौसम में घने कोहरे की वज़ा से लोग घर से निकलने से डर रहे हैं वहीं खजराहों में परेटक सुभा से ही घने कोहरे में मौसम का मजा लेने निकल पड़ते हैं इतना ही नहीं जहां जबर्दस ठंड पड़ रही हो तो परेटक चंदेल काल इन मंदरों को देखने मंदरों में जा रहे हैं ठंड के चलते यहां के टुरिस्ट गाइड भी पड़े खुश है उनका मानना है कि ठंड में इतनी ठिटुरन के बाद भी परेटकों की संख्या में जबर्दस्त उचालाया है सभी देशी विदेशी परेटक इसका मज़ा ले रहे हैं वहीं परेटक भी मौसं की ठंडक से खुश है हैवानियत पर उतारू एक पुलिस वाले ने एक बच्चे की बेरहमी से पिताई की दौरान कई पुलिस वाले ये तबाशा देखते रहे इस घटना का वीडियो वाईरल होने के बाद मुखमंतरी कमलनाथ ने इस पर आपत्ती जाहिर कर दोशी पुलिस वालों पर कारवाई के निर्देश दिये हैं ये मामला दमों का है दमों से एक बेहत दिल देहला देने वाली घटना सामने आई है एक छोटे मासूम बच्चे का एक पुलिस कांस्टेबल द्वारा पिटाई करते हुए वीडियो वाईरल हुआ है इसमें पुलिस वाला हैवानियत पर उतारू है हैरान करने वाली बात ये है कि जब पुलिस कांस्टेबल बच्चे की पिटाई कर रहा था उस दौरन कई अन्य पुलिस कर्मी मूग दर्शक बने हुए बहां खड़े थे लेकिन किसी ने इसके खिलाफ आवाज नहीं उठाई और आप यह? पर इस वारल वीडियो पर संग्यान लेते हुए दो कॉंस्टिबल महेश आदव और मनीश गंधर्व के खिलाफ केस तर्च कर लिया है इस पूरी घटना पर मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भी संग्यान लिया है उन्होंने इस घटना पर नाराजगी जताते हुए ट्विट कर इसके जाँच के आदेश दिये है उन्होंने लिखा दम्हों में एक मासूम बाला की पिटाई का एक वीडियो मेरे संग्यान में आया है इस पूरे मामले की जाँच के आदेश पुलिस प्रशाशन को दे दिये गए है जाँच में जो भी दोशी सामने आये उस पर कड़ी कारवाई के निर्देश भी दिये गए है इस तरहा के हैवानियत से भरी घटनाय मानफता को तार-तार करती है वा बरदाश्ट नहीं की जा सकती और ना ही इसके दोशीयों को बक्षा जा सकता है एस पी ने बताया कि किस बात पर मासूम की पिटाई की गई ये बाते अभी तक इसपश्ट नहीं है लेकिन उन दोनों आरोपी पुलिस कर्मियों को पुलिस की तरफ से समन भेजा जा चुका है वीडियो में सफेद कपड़ों में एक व्यक्ती को अनवर्दी धारी कर्मियों के साथ एक लड़की की पिटाई करते हुए देखा जा सकता है सुत्रों ने बताया कि वीडियो दमहों के कोतवाली थाने में 9 दिसंबर को शूट किया गया था जहां बाल सुधार ग्रह सागर से भागे एक मासूम को पुलिस ने पकड़ा था और पुष्टाश के नाम पर उसे बेरहमी से पीटा गया समय वरे कहबे के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहे हैं दखल दीव्स जंगीत 300 लहरियों से सांस्क्रित एक तानेबाने तक चंबर के पिढ़ों से नकसल वादियों के गड़ था झोपड़ी से महलों था धेलों था, पक्ड़न्डियों से स हकों तक गांउ से से शेहरों था, व्यापार से उध्योगों था राजश्लीति, से कूटमीतीत तक जंगल में रखते थे और जब भी कोई जनवर या पालतू जनवर उसको खाता है तो उसके मूह में विस्वोट हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है इस मामली में बनविवहा की भी बड़ी लापरवाही सामने आई है पीकमगर में बढ़वानी लखवारा रानीपूर मुट से आए ग्रामीडों ने कलेक्टर जनसुलवाई के दोरान यापंदेकर वन विवहा की नापरवाही और बंधिया जाती के युवको द्वारा जनवरों के मारने की शिकायत की है ग्रामीडों ने शिकायत में बताया कि वन छेतर मधूबन में कुछ बंधिया जाती के युवक खाने में विसफोटक मिला कर जंगल में रख देते हैं और जब भी कोई जंगली जानवर या पालतु जानवर उसको खाता है तो उसके मूह में विसफोट हो जाता है और उसकी मौत हो जाती है जंगल में जाकर जब इसका मौइना किया गया तो घटनास्तल पर कई जानवरों की लाशे पड़ी मिली जिनके मूह उड़े हुए थे और उनकी लाश वही पड़ी हुई थी कई लाशों को कुछ बंधिया उठा कर ले गए थे मानने के लिए तैयार हो जाती थी अब ए हत्गोला बनाके जगए जगए रखने लगी है जिससे गाय भैसे और जानवर मारे जा रहे है इसकी हमने कलेक्टर को आविदन दिया था कि सर्यादी इस प्रकार का अतंक इन लोगों तो आरा किया जाए तो हम लोगों के इस मामले में कही ना कही वन विभा के करमचारियों की लापरवाही नजर आती है जब इस संबंध में एरिया रेंजर को फोन पर संपर्क किया तो सभी के मोबाइल बन पाए गए दो दिन बाद डिस्टिक फॉरस्ट ऑफिसर से बात की गई तो उन्होंने अपने बीट निरिक्षक और अन्य करमचारियों को दिशानिर देश देने की बात कही लेकिन कही न कहीं ग्रामीरों में कुछ बंधिया शिकारियों को लेकर भैव्याप्त है जानकारी के अनुसार बंधिया समाज का आपराधिक रिकॉर्ड रहा है और जिले के कई थानों में प्रिवा में इस्थानिय प्रशाशन के संद्रक्षण में वहानों से अवैद वसूली करने का मामला सामने आया है आठियों करमचारी प्राइवेट लोगों की मदद से खुलेयां अवैद वसूली कर रहे हैं वहान चालकों का आरोप है कि उनके पास वहान और माल से संबंदित सभी दस्तावेद होने के बावजूद चेकिंग के नाम पर वसूली की जा रही है चिल्ला जवा मार्क पर आठियों करमचारी कुछ प्राइवेट लोगों के साथ वहानों से अवैद वसूली कर रहे हैं वहान चालकों का आरोप है कि उनके पास वहान और माल से संबंदित सभी दस्तावेद होने के बावजूद भी आठियों चेकिंग के नाम पर ट्रकों से वसूली करते हैं शिकायत करने पर आठियों करमचारी उनके वहानों को बंद कराने की धमकी देते हैं जिससे डरे वहान मालिक और चालक अवैद वसूली होने के बावजूद इसकी शिकायत नहीं करते पिछला परिशाब आके पिछला तो पिछला नहीं दे रहे हो दिक्कत हो रहे हैं पिछला पहले महीना देते थे बाडर से गाड़ी चलती थे 15,000 रुपा महीने हैं हमारे सामने ही कई गाड़ियों से 5-5,000 रुपे लेकर छोड़ दिया गया जो पैसा नहीं देते उसकी गाड़ी की हवा निकाल दी जाती है उधर प्रधान आरक्षा का कहना है कि जिन वहानों के दस्तवेज सही नहीं है उन्हें ही रोका जा रहा है जिनके दस्तवेज सही है उनको छोड़ दिया जाता है मुझे ऐसा लग रहा था कि मात्र उसमें एक करमचारी थे आर्टियों से संबंदे थे लेकिन उसमें लबग दलाल टाइप के वहां पर गुंडे टाइप के ऐसे लग रहा था जैसे कि मुझे गुंडे ही हैं तो रखाल हो गया अर रख्वाने के व 기대 उनसे पैसा की वसूली करते ले यहां तक का बट्यमी जी करते थे वहां की जनता को में मैं जाली गलोड करना और हाडी का हावा निकालना हावा दे रहे था जो भी पर अपना पुरा रिकार दिखा सभी र्पर क 실ण होने के पास्जात कंप्लिट होने के पस्चात भी वो पैसा वसूल रहे थे कई दिनों से चालू है कलेक्टर साहब का और प्लस आर्टियों साहब आडर है और उसी के मुताबिक जहां चल रही है अब यह मिल गए अभी तो यह पहला है कुछ ट्रक और भी आया थे जिसके कागज कंप्लिट रहत जो आमने सामने मिलता है जिसको रोकते हैं जिसके कागज सहीर है तो उसको छोड़ दिया जाता है यह तो कलेक्टर साहब का और आर्टियों साहब का आरर है उनने मार्च तक के लिए दिया है मार्च तक चले गई है जातरपूर में सागर लोकायिक्त पुलिस ने नैशनल हाईवे के मैνेजर को एक लाच की रिश्वत लेते गिरफतार किया है आरोपी मैनेजर सुरेश कुमार अगनियोतरी सागर जिले के कर्रापुर में आवे तक गणेश कोरी से पेटल पंप की एनोसी के नाम पर एक लाह की रिश्वत ले रहा था उसी समय सागर लोकायक्त पुलिस ने उससे रंगे हातों गरफतार कर लिया लोकायक्त पुलिस यह जानकारी लगा रही है कि आरोपी मैनेजर ने दो दिन में कितने लोगों को एनोसी जारी की है जिसमें आरोपी ने कितनी रिश्वत एनोसी जारी करने में ली होगी पकड़े गए आरोपी के विरुद ब्रष्टाचार अधिनियम के तहत मामला दर्श कर लिया गया है उधार आरोपी का कहना है कि उसे फसाने के लिए ये करवाई की गई है उसने किसी तरहा के रिश्वत की मांग नहीं की है नहीं हमने है नहीं ली वो तो चोड़ने जा रहे थे वो ले कि चाय अधर से आया है बसे स्टेंड शोड़ देते हैं चलो जी एक चेक चाय हो जाएगी आज खाना खाया नहीं था साब के साथ चात खाई दी तू चलो जूए जना क извi चलो ये क benefits को यह नहीं को recuperate यह दिने जाड़ी में हम छोड़ने के अपने बाइसाफ के साथ नोओ आजाने वाले थी और इनने बसा पिस टेंड की चक्कर में चोड़ दी है कि वह यह लेने चलते हैं लेकिन बैग में यह वह हमें पुछ भी दिए वालम नहीं हमारे पास कुछ भी में है आज हमने NHI के मेनेजर एक लाग की रिस्वत लेते वे पकड़ा है अवे दक अवे दक अवे दक गनेश कोई दुबारा जो है एक तरीस तारी को जिकायद की थी कि जो उसका जो पैट्रल पूंप है कर रहा पूर्ड में उसमें नोसी जाली करने के लिए नहीं के मैनेजर दु सब्सक्राइब के लिए में वुजन फैक्ट्री में आग लग गई दर्जनों दमकलों की गाड़ियों ने बमुष्के लाग परकाबू पाया बताय जा रहा है कि आख शॉट सर्किट से लगी है आख से लाखों का नुकसान की आशेंका जताई जा रही है आख की चपेट मे पास में पली हुई जुग्यां भी आ गई है बोपाल के गोविनपूरा इंडिस्ट्रिल एरिया इस्थेत एक वुजन फैक्ट्री में सुभाग लग गई आग बढ़ने से लाखे में अफरा तफ्री मच गई आग लगने की वजह शॉट सर्किट बताई जा रही है सूशना नगर निगम फायर आफिसर रामिश्वर नील भी मौके पर पहुँचे और फायर कर्मियों के साथ मिलकर आग बुजहने में जुट रहे हैं आग से लाखों के नुक्सान का अनुमान लगा जा रहा है जिस जगहां पर आग लगी उससे सटी कई जुगिया थी जो आग की च परजकार मुक्ती धाम बना और जिसकी दिवार गिर गई बताय जा रहा है कि दिवार की गुडवत्ता सही नहीं थी जिसकी वज़ा से दो वश्पूर्व बनी दिवार ढय गई मुक्तिधाम की दिवार बनाने में सरपंच और सचिव के ब्रष्टाचार करने की बात सामने आई है मुक्तिधाम महज दो वश पूर्व करेब चार लाग की लागत से सरपंच और सचिव ने बनवाया था जिसका अब कोई उप्योग नहीं हो रहा बताया जा रहा है कि दिवारों के पत्थरों का उप्योग दूसरी जगा सड़क और पुल निर्मान में भी किया गया ग्रामीडों का रोप है कि सरपंच और सहयक सचिव ने सरकार के खजाने से मुक्तिधाम के नाम पर पैसा निकाला और गुरवत तविहीन मुक्तिधाम बनवा कर कागजों में कार्रे को दर्शा दिया एक वर्ष भी उस मुक्तिधाम का अच्छी तरीके से उप्योग नहीं हो पाया था कि बारिश के वक्त मुक्तिधाम की दिवाने गिर पड़ी मुक्तिधाम में लगाय गए गेट को सरपंच और सायक सचिव के द्वारा बेच दिया गया ग्रामीडों ने बताया कि इसके शिकाय जन सुनवाई और सीईयो के पास भी की गई इसके बावजूत कोई सुनवाई नहीं हुई अधिकारियों के द्वारा सिर्फ आसवाशन की दिया गया ग्राम पंचाय धनहरा में सामती धाम बना है यह सिगेट्रियम सरपंच के द्वारा प्रारम हमें बनवाया गया परंतु इसमें प्रारम से ही गलत प्रकार के सीमेंट का ना तो इसमें प्रयोग किया गया और बालू और मिट्टी का उपयोग करके इसे बना दिया गया और कुछी समय में बरसात का पानी आया और तूट गया और उसी पत्थर का उपयोग करके एक दो महीने बाद सरपंच और सिगर्टी यहां से ले गया और उसको अलग कारियों में उसका उपयोग करने लगे जैसे करना है यही प्राबलम है ँए पेशित की मुप्रिद्धात्र दीवारों पर लेकर हम 10 लोगों के पास अपनी बातों को पूंचा सकते हैं जनपत्पजायद बेढ़न के CEO वी के सिंग ने बताया कि धनहराग्राम पंचाय छेत्र के मुक्तिधाम की दो दिवारों पर पत्थर निकाले गए हैं, उन्होंने यह भी कहा कि मुक्तिधाम के गेट को सरपंच के द्वारा एक दुकानदार को बेच दिया गया, जिस पर गेट किसी दुकान वाले को बेचा था, दुकान वाले में गाउं में किसी थाड़ आजम को बेच दिया, एतियातन खाते उनके बद कर दिये गाए हैं, बाकी कारवाई शिवरी नोचार दिन में हो जाएगी क्रिकेट खेल से कोई अचूता नहीं है, क्रिकेट सभी का पसंदीदा खेल है, क्रिकेट खेलना भी सबको पसंद है, जवा में व्यपार मंडल क्रिकेट प्रतियोगता का आयोजन किया दा रहा है, जिसका शुभारम हुआ है, सांस्क्रिते कारिकरम हुए, ढोल नगाडों क साथ खिलाडियों का स्वागत हुआ आतिश बाजी के बीच मैच की शुरुआत हुए सज्जिन शुकला विशिष्ट अधिधी के रूप में डॉक्टर के के तीवारी नागेंद्र सिंग, मानिक लाल सोनी, जटाशंकर दिवेदी, भुपेंद्र सिंग, दिनेश कुपता, मोतिलाल सोनी, राम नारण सिंग उपस्तित रहे। उदगाटन मैच, पुलिस, बल, जवा तथा व्यपार मंदल जवा के बीच खिला गया। आईज़र डॉक्टर के के तीवारी ने बताया कि अंचल में खेल के प्रति लोगों का लगाव बढ़ानी के उद्देश से यह प्रतियोगिता कराई जा रही है। प्रतियोगिता के सफलायोजन के रहारी में समूझा व्यपार मंदल जवा उनके सभी पदादिकारी सदस्यों सहे छेतर के खिलाडी वा खेल प्रेमी मौझून रहे। पिछले बार से हमारी घोसना थी है कि हम ऐसा करवाएंगे। इस बार से थोड़ा अच्छा हो रहा है। सूफी गाया का निजामी बंधों ने एनारसी को लेकर कहा कि देश के प्रधान मंतरी नरिन मुदी अच्छे हैं और अच्छे रहेंगे। वह जो करेंगे वह अच्छा करेंगे। इन गायकों ने एनारसी को एक अच्छा कदम बताया। पच्छमडी में चल रहें छे दिवसी पच्छमडी उस्सक के दूसरे दिन नजामी बंधों ने सूफी गीतों की प्रस्तुती दी। हजरत निजामुदीन, अलिया और हजरत अमीर खुसरो जैसे दरबारी गायक के 700 साल पुराने सिकंद्रा घराने से तालुक रखने वाले नजामी बंधों के गायन से पच्छमडी की वादिया सूफ्याना हो गई। निजामी बंधों ने एनार्सी के सवाल पर कहा कि वह एक अलग मेटर है मेरे ख्याल से वह एक अच्छी बात है और अच्छी बात नहीं भी है निजामी बंधों ने एनार्सी का अपने अलग अंदाज में जवाब दिया उन्होंने कहा कि एनार्सी का मतलब है निजामी चंत्री नर्यन कोधिय और अच्छे रहेंग और वह जो करेंगे वह अच्छा करेंगे उ नहोंने कहा कि सुफी संगित जिसे शास्त्रे संगित कह जाता है वह Instagram में कृत्म होmarket है यानि उनकी आत्मा की रियाश है जब तक दुनिया रहेगी तब तक संगीत रहेगा लेकिन यह सूफी कवाली और हमारा हिंदुस्तान का शास्तर संगीत रहेगा जब तक दुनिया रहेगा कवाली रहेगी निजामी बंधों ने मुसे नैना मिलाए के गीट पर अपनी प्रस्तुती से लोगों को मंत्रमक्त कर दिया इसके बाद उन्होंने ख्वाजा मेरे ख्व वतन तेरे लिए जैसे गीतों की महफिल में चार चार लगा दिया है इस बुलचिन में फिल हाल इतना है आप देखते रहें दखल नियुस दखला आपके हद में संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकदंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़डीती से उटमीती दखन न्यूद आपके हप्ता आप देख रहे हैं दखन न्यूद